जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाली, अगर हमारे पास कोई भी शक्ति होती है, चाहे वो माता काली की हो, चाहे वो किसी भी देवी की हो, चाहे वो किसी भी देवता की हो, तो हमें कैसे पता चलता है कि हमारे पास शक्ति है या नहीं है? हमें कैसे मालूम पड़ेगा कि हमारे पास माता काली की शक्ति है भी या नहीं है? हम पूजा पाठ करते हैं, हमें इतनी नॉलेज नहीं है। तो आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगी पूरी तरीके से कि अगर आपके पास शक्ति है माता काली की तो आप कैसे आजमा सकते हैं, कैसे पता कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, बताने से पहले मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को subscribe to like share comment ज़रूर कर देना, क्योंकि इस चैनल पे आपको ऐसी ऐसी जानकारी आगे आगे मिलती रहेगी जो आज तक आपको कहीं भी और किसी भी चैनल पर नहीं मिली होगी। तो जैसे कि दोस्तों आप सभी जानते हैं, माता काली के जो भक्त होते हैं सभी माँ काली की पूजा पाठ करते हैं, जाप करते हैं, सिद्धि साधना भी सब कुछ करते हैं, ठीक है, जो पूजा पाठ से रिलेटेड होता है। पर उनको ये नहीं पता होता कि हमारे पास माता काली की शक्ति है या नहीं है, या किसी योगिनी की शक्ति है, या फिर कोई और देवी की शक्ति है जो हमारे घर की चल रही है, या फिर कोई और देवता की शक्ति है जो हमारे घर का देवता है। तो उन लोगों को इतनी नॉलेज नहीं होती कि वो पता कैसे करें कि हमारे साथ कौन सी शक्ति चल रही है, यानी कि कौन सी शक्ति हमारे पास है। तो मैं आपको एक तरीका बताऊंगी, अगर आप इस तरीके से देखेंगे तो आपको ज़रूर पता चलेगा कि आपके पास कौन सी शक्ति है। तो आपको करना ये है दोस्तों, छोटा सा उपाय बता रही हूँ मैं। आपको शनिवार के दिन माता काली के तीन नींबू ले लेने, ठीक है, और तीन जायफल ले लेने, बस ये दो चीज़ आपको ले लेनी है और ये कार्य आपको शनिवार के दिन ही करना है। अगर आपके पास माता काली है तो वो आपको बताएंगी और दिखाएंगी कि हाँ मैं तेरे पास हूँ। अगर नहीं भी है तो आपको इस चीज़ का कोई भी अनुभव नहीं होगा। तो इस तरीके से आप लोगों को पता लग सकता है कि आपके पास शक्ति है या नहीं है। तो शनिवार के दिन आपको इस कार्य को करना है। तीन नींबू ले लेने हैं माता काली के नाम के और तीन जायफल ले लेने हैं, ठीक है। और आपको कपूर जला के खुले में, ठीक है, जो आपकी छत है वहाँ पर साफ जगह में खुले में, और ये कार्य आपको शाम के टाइम करना है पाँच से छः बजे के बीच में। और करने के बाद आपको माता काली का कपूर जला लेना है। वहाँ पर आपको अपने ऊपर से दोनों चीज़ को सात बार उतार कर, यानी कि तीन नींबू और तीन जायफलों को सात बार अपने ऊपर से उतार कर माँ काली से आपको विनती करनी है, हे माँ काली, अगर आप मेरे पास हो तो मुझे बताओ, अगर आप मेरे पास नहीं हो तो भी मुझे बताओ। अगर मेरे पास कोई और शक्ति चल रही है उसका भी मुझे बताओ, यानी कि मेरे घर की कोई देवी हो, कुल देवी हो, या फिर मेरे घर का कोई देवता हो, कौन सी शक्ति मेरे साथ इस वक्त चल रही है, आप मुझे सपने के माध्यम में सब कुछ बता कर जाओ। तो इस तरीके से आपको माता काली को बोलना है और माता काली को वो भोग जो मैंने बताया आपको, तीन नींबू की भेंट और तीन जायफल, ये आपको कपूर के ऊपर माता काली के नाम की काट कर आपको तीनों नींबुओं को ऐसे काटना है, बिल्कुल जड़ से मत काट देना, थोड़ा सा छुप कर रहे वो आपस में, ठीक है। इस तरीके से काटना है आपको। तो ये तीनों करके आपको उसमें दो दो लौंग के जोड़े लगा देने हैं, तीनों उसमें नींबुओं में दो दो लौंग के जोड़े लगाने हैं और माता काली को आपको ये देना है और बता कर देना है, पहले विनती करनी है, ठीक है। फिर आपको माता काली उसी शनिवार के दिन जब आप रात के समय सोएंगे तो आपको सब कुछ माता काली बता जाएगी कि आपके साथ कौन सी शक्ति है, कौन सी नहीं है। अगर मान लो आपके साथ माता काली ही होगी तो माता काली ये भी बता जाएगी कि मैं हूँ तेरे साथ, या फिर मान लो आपके घर का कोई देवता हो, अगर उसकी शक्ति आपके साथ चल रही है तो वो भी माता काली आपको बता जाएगी, या फिर आपके घर की कोई देवी है या फिर आपकी कुल देवी है, यानी कि जौन सी भी शक्ति आप लोगों के साथ चल रही होगी उसके बारे में पूरी कहानी आपको माता काली बता जाएगी और साथ के साथ दिखा कर भी जाएगी। ये मैं गारंटी के साथ आप लोगों को कह रही हूँ। पहले आप इसको करके देखो, आपको एक ही शनिवार इस कार्य को करना है, ठीक है। कंटिन्यू नहीं करना है, ना ही आपको दो शनिवार करने हैं, ना ही तीन शनिवार करने हैं, एक ही शनिवार आपको करके देखना है कि मेरा काम हुआ या नहीं हुआ, ठीक है। रात के समय आपको माता काली जब आप सोएंगे तब आपको सब कुछ दिखा जाएगी। तो सोने से पहले ही आपको माता काली के ओम क्रीम काली का नमः मंत्र का सात बार जाप करके माता काली को बोलना है कि माँ मेरे साथ जो भी शक्ति चल रही है मुझे बताओ माँ, मुझे कुछ पता नहीं है और मेरी हेल्प करो, मेरी मदद करो महारानी, मेरी मैया रानी परमेश्वरी, मेरी मदद करो, मुझे ये बताओ कि आप मेरे साथ हो या नहीं हो, या फिर मेरे घर का कोई देवता हो या मेरे घर की कोई देवी हो जो कि मेरे साथ जिसकी शक्ति चल रही है, मुझे ये कुछ पता नहीं चल रहा, आप मुझे सब कुछ सपने में आकर बताओ, ठीक है। ये विनती करके आपको माता काली से सो जाना है। और जब आप सोएंगे तो आपको दो से तीन से दो से तीन या चार के बीच में आपको माता काली सब कुछ दिखा जाएगी, आपको पता चल जाएगा कि आपके साथ कौन सी शक्ति चल रही है। तो चलिए दोस्तों, मैंने आप सभी को बता दिया है और अब हम आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय माँ काली, हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय।